10 साल के गोल को 6 महीने में, सिर्फ 6 महीने में कैसे आंसिल करते हैं, ये आज आप भहुत अच्छे से जान जाओगे एक लड़का है राउल, आज वो भहुत दास है, वो अंदर से पूरा तूट चुका है, इसकी एक वज़े है, वो अपने लिए भहुत बड़े-बड़े सपने तो देखता है, आसमान चुने के सपने देखता है, लेकिन बदले में थोड़ी भी कोशिस नहीं करता हुने पाने हो जाता है, जिन्दगी के लिए ऐसे बड़े-बड़े सपने देखना, राउल को पसंद तो भहुत था, लेकिन वो हमेशा सिर्फ इसे सपने तक ही सीमित रखता, वो खुआप तो हजारों बनता था, मगर कोशिस किसी एक के खातिर भी नहीं करता था, दिन पर दिन ऐसे ही बीटते गई, और एक समय ऐसा आया, जब उसके सारे दोस्तों और वो खुद एक ऐसी उमर में आ गए, जहां से इंसान की जिन्दगी यंग से एडल्ट में बदल जाती है, और तब लोग आपके माक्स नहीं ओकात पूछते हैं, राउल बरबात दिख रहा था, उसके पैच बीटता की वो इन सबसे कितना पीछ रह गया है, उसकी उकात खाक बराबर रह गई है, लेकिन इसकी वज़य तो वो खुद ही है, क्योंकि सपने देखना आसान होता है, लेकिन उनी सपनों को हासिल करना और वो भी जल्द से जल्द ये थोड़ा मुस्किल होता है, ऐसे में क रखो करोडों लोग हैं इस देश के अंदर जो इसी फेज से गुजर रहे हैं, इसी चीज में संगर्स कर रहे हैं, तडप रहे हैं, मैं भगवान से प्रे करूँगा कि एटलिस्ट ये वीडियो देश के हर कोने तक पहुँचे, ताकि हर यंगश्टर को समय रहते कुछ ऐस करने वाले हैं, देखिए, अब तक हमारी वीडियो देखकर आप में उम्मीद जगती थी, मुझला बढ़ता था और लाइफ चेंजिंग आइडियाज मिलते थे, लेकिन अब मैं आपको इसके साथ-साथ एक और सांदार चीज ओफर करने वाला हूँ, अब वो सांदार को सूट करता हूँ, सबसे पहले गोल का पता होना इंपोटेंट है, मैंने इस सेम टोपिक पर कई वीडियो देखें, लेकिन सच कह रहा हूँ, मुझे किसे में कोई खास दम नहीं लगा, सब सीधा टिफ्स दिये जा रहे हैं, लेकिन उसको कैसे यूज करना है, और सबसे प वजय थी राउल के बरबाद होने की, गोल को हम तीन स्टेप में डिसाइड करेंगे, पहला कि क्या वो हमारे इंट्रेस्ट से मैच कर रहा है, दूसरा कि क्या वो हमारा पैसन बनने के काबिल है, तीसरा कि क्या हम उसमें बहुत प्रोफेसनल होने के काबिल है, देखो अगर इंट्रेस्ट होगा तुम उसके लिए पैसनेट रहोगे तभी तुम बिना घड़ी देखे बिना दर्द और सुकुन तला से बहुत अच्छा हार्डवर करोगे और तभी रिजल्ट्स ऐसे होंगे कि तुम्हारे बड़े गोल भी जल्दी पूरे होने लगेंगे चलो एक गोल रूल नमबर वन, increase your speed with great consistency. देखो, एक किलोमेटर की दोड़ आप 6 मिनट में भी पूरी कर सकते हो, 12 मिनट में भी और 20 मिनट में भी उसी तरह किसी भी गोल को 6 महिने में भी हांसिल किया जा सकता है, दो साल में भी और उसी सेम गोल को अच्छीव करने में 10 साल भी लग सकते फर्क पता है क्या है फर्क है सिर्फ और सिर्फ इस्पीड का की आपकी गती कितनी तेज है अगर आप 10 किलोमेटर पर आवर की स्पीड से दोड़ते हो तो आपको लगेंगे 6 मिनट अगर आप 5 किलोमेटर प्रती घंटा की रफतार से भागोगे तो 12 मिनट और इससे भी धीमा जाओगे तो 15-20 मिनट भी लग जाएंगे लेकिन क्या सिर्फ इस्पीड ही मेटर करती है जल्दी पहुंचने के लिए तो इसका जवाब है नहीं स्पीड के साथ साथ कंसिस्टेंट भी होना पड़ेगा अब जैसे फूर एक्जामपल अगर आप पहले मिनट के लिए एकदम तेज भागते हो लेकिन अगले ही पल एकदम से धीमा हो जाते हो और फिर 5 मिनट बाद रफ्तार पकड़ते हो वापस धीमा हो जाते हो तो ऐसे करनी होगी तब ही रिजल्ट्स मिलेंगे अगर इस्टुडेंट हो और जल्दी से जल्दी किसी भी गवर्मेंट या जेई निट जैसे एक्जाम्स को क्रेक करना चाते हो तो हर दिन 8 से 10 गंटा पड़ना सुरू करो क्योंकि यही वो चीज है जो तुमारे 3 और 5 साल के गोल क कुछ महीनों या एक साल के अंदर हंसिल करने में काम आएगी रूल नंबर टू वर्क ओन स्ट्रेटेजी अब जैसे एक मोटा और भारी सरीर जो सिर्फ तेल लगा कर परांटे पेलता हो ऐसा सरीर तो कभी तेजी स्वीड पकड़ी नहीं पाएगा और कंसिस्टेंसी तो भह करना होगा और आराम से दूर रहना होगा इसके अलावा हमारे सेडूल को भी ठीक करना होगा ठीक ऐसा ही अगर तुम अपने करियर के किसी गोल को जल्दी हांसिल करना चाते हो और अगर उसके खातिर स्पीड बढ़ाने की ज़रुरत है तो सबसे पहले तुमें एक स्ट्रे करके एक परफेक्ट स्ट्रेजी बनाओगे और ये तुम्हारे भहुत काम आने वाली है रूल नंबर थिरी गलतियों को इसकिप करो एक भहुत मस्त चीज बताने वाला हूँ सायद तुमने खुद भी कभी इसके बारे में सोचा होगा मगर बहुत दिक्कत ही है ना कि कभी तुम इसके इंपोर्टेंस को नहीं समझती अच्छा एक बात बताओ तुम एक रास्ते पर सफर तै कर रहे हो जिसकी मंजिल कहीं जाकर मिलती है तुमने आज तक अपने मंजिल को आशिल नहीं किया तुम सिर्फ उस रहा के मुसाफिर हो ऐसे में कब किस जगया गड़े मिल लिख देना कितना आसान हो जाएगा इसके लिए तुम्हें ज्यादा कुछ नहीं करना है बस एक सिंपल और चोटी सी चीज करनी है देखो जाईर सी बात है तुमने उस मंजिल को चुना है तो पहले भी कई मुसाफिर होंगे जो उस मंजिल तक पहुँच गए होंगे या गलतियों को करके सीखने से बहतर है उन गलतियों को किये बगार आगे बढ़ जाना एक ही मंजिल तक पहुँचने के कई रास्ते हो सकते हैं तो अगर आप उन मुसाफिरों को जैदा जानोगे तो आपको ये पता लग जाएगा कि क्या तरीका या कैसा रास्ता आपको आपक अगर आपको जल्दी सक्सेज चाहिए तो जब तक ना मिले एक सेकेंड भी फालतू आराम नहीं लेना है किलिंग एटिटूड को जब आप खुद के अंदर जन्म दोगे उस वक्त आपके दिमाग पर भूत सवार होगा कि जो काम करने का फैंसला लिया था अब चाहिए जो हो एटिटूड जब होगा ना तब तुम हर काम में आगे रहना चाहोगे सो माक्स के एक्जाम में अगर तुम्हारा 95% भी आएगा तो तुम उस 95% के लिए जस्त नहीं मनाओगे बलकि उस छूटे हुए 5% के लिए अपसोस करोगे और वो 5% कहां रह गई ये ढूंड कर अगल एटिटूड के मालिक बन जाओ रूल नबर 5 6 months equals to 180 possibilities देखो अगर 6 महीने को 6 महीने समझोगे तो तुम्हारा माइंड इसे 6 मोकों के रूप में देखेगा जो की कम है लेकिन अगर यहीं तुम इसे 180 दिन के रूप में देखोगे तो तुम्हारा माइंड हर दिन को एक मोके के रूप में देखना सुरू करेगा जो तुम्हारे लिए कमाल की बात साबित होगी, एक दिन बुरा जाए, लेकिन अगर अगला एक हफता बढ़िया जाए, तो इससे अच्छी और क्या ही बात होगी, इसलिए हर दिन तुम्हारे लिए मोका है, एक संभावना है तुम्हारे कामियावी की, 6 महीने 180 मोकों के बराबर है, और इसक सपना देखना इतना मुस्किल नहीं होता, और पाना तो बिल्कुल नहीं होता, लोगों की अपनी मान सिखता है, जैसे बारी सुरू होते ही, दूसरे पंची छुपने के लिए जगया खुशते हैं, वहीं एक बाज आसमान चीर कर उपर निकल जाता है, बस करने की चाहा होन चाहिए, और सपनों को जल्दी हांसिल करना आना चाहिए, बाकी वक्त कितना लगेगा, ये सिर्फ आप पर, और आप पर ही डिपेंड करता है, इसलिए मैंने उपर आपको कुछ मंतर बताएं, कुछ नियम बताएं, जिनसे आप अपने लक्षय को 6 महीने या एक साले में प जवाल पुछे जाएंगे, और जो हमारे लोयल विवर होंगे, उन्हें तो इसका जवाब 100% पताई होगा, और ये मैं आप सभी को अभी बता दे रहा हूँ, ताकि आप इस मोके को मिस ना करो, और आपसे जो भी वीडियो आए, उसे पूरा देखो और गोर से देखो, ताक कि अगर वीडियो पसंद आया, तो इसे लाइक करना, और आपने उन दोस्तों के साथ जरूर सेर करना, जिने आप सक्सेस्फुल होते देखना चाहते हैं, और हाँ, अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, तो इसे सब्सक्राइब करके बैल आकन भी जरूर दवा लेना, बाकी मिलते हैं, ऐसी एक और बवाल वीडियो के साथ, जै हिंग, जै स्रीकरशना